IVTV के तमाम डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, बिहार की राजनीति जो है, नए दिन जो है, नई जो है बातें सामने आती है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि बिहार के पॉलिटिक्स में जब से 2020 के चुनाव हुए हैं और उस चुनाव के बाद पहले एनडीए की सरकार, अब महागठबंधन की सरकार, लेकिन रस्साकसी का जो दौर है वो दोनों सरकार में देखने को मिल रही है। एनडीए की बात जहाँ तक है तो सभी चीज़ें आपको पता है, लेकिन महागठबंधन की सरकार बनने के बाद जो बातें सामने आई थी, जो 2024 का चुनाव जो है उसमें विपक्ष को एकजुट करेंगे और विपक्ष के खिलाफ गोलबंद करेंगे और महागठबंधन की सरकार केंद्र में बनेगी, साथ ही Nitish कुमार को लेकर प्रधानमंत्री तक बनाने की बातें सामने आ रही थी। लेकिन जैसे ही समय बीत रहा है, लग, लगातार यह देखने को मिल रहा है कि क्या ऐसे में कैसे जो है महागठबंधन की जो एकता वो बरकरार रहेगी, कैसे क्या कुछ होगा, ये तमाम सवाल जवाब है जो सबके में जहन में उठता है। अब नया बात हम इसलिए आपसे कर रहे हैं, नया बात यह है जो Upendra Kushwaha को लेकर के कयासों का जो दौर है वो शुरू है। कयास हो भी क्यों ना, क्योंकि Upendra Kushwaha की जो खबर आई थी वो अस्वस्थ हो गए थे, दिल्ली एम्स में वो एडमिट थे, अगले तीन दिन तक वो भर्ती रहे वहाँ पर, अब वो पटना है। लेकिन जो फोटो वहाँ से लीक हुई थी, उस फोटो में ये देखा गया था बीजेपी के तीन नेता उनसे मुलाकात कर रहे हैं, जिसके बाद कई तरह की सियासी जो है बातें सामने आने लगी। लेकिन जब Upendra Kushwaha आज पटना पहुंचे तो उन्होंने यहाँ तक कह डाला, जो हमको तो छोड़िए, हमसे बड़े बड़े नेता बीजेपी के संपर्क में है, जदयू कमज़ोर हो रही है। हालांकि Upendra Kushwaha को लेकर के जदयू में भी कुछ जो है हल्की फुल्की आवाज़ें उठने लगी थी, बातें सामने आने लगी थी, लेकिन जैसे ही Upendra Kushwaha ने यह बातें एयरपोर्ट पर रखा, जो हम क्या है, हमसे बड़े लोग भी जो है संपर्क में है, इसके बाद जदयू तुरंत उनके प्रोटेक्शन में आ गई। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आपको विशेष जानकारी हम रवि उपाध्याय जी से लेंगे, क्योंकि बारह बारीकी चीज़ों को आपको समझाएंगे, आप तक चीज़ों को पहुंचाएंगे। रवि जी, सबसे पहले तो जो तस्वीरें सामने आई थी उसके बाद से लगातार जो है रिएक्शन आने शुरू हो गए। Nitish कुमार जी ने भी इन बातों को लेकर कहा कि भाई पहले हम लोग के भी साथ थे, फिर गए, फिर आए, ठीक है, ऐसा सुन रहे हैं तो वो वही बताएंगे ना, यहाँ तबीयत की बात है, हम लोग हाल चाल लेंगे। लेकिन जैसे Upendra Kushwaha पटना एयरपोर्ट पहुँचे, कई तरह के सवाल दाग के चले गए। लेकिन बचाव में नीरज कुमार जी आए, बचाव में क्या जदयू की तरफ से जो भाई नहीं का नहीं, जदयू के ऊर्जावान नेता हैं, बहुत सारे पद पर रहे हैं, उनकी भूमिका रही है, ये रही है, वो रही है, कैसे देखते हैं इन सब बातों को?
देखिए, सबसे पहले हम कहेंगे कि नीरज कुमार जो जदयू के विधान पार्षद हैं और प्रवक्ता हैं, तो प्रवक्ता का ऑफिशियल बयान माना जाता है, सबसे बड़ी बात यह है। तो ऑफिशियल बयान है उनका। तो हम जो जितना पहले जदयू हाल के दिनों में Upendra Kushwaha से, से दूरी बना करके रख रहा था, जबकि दूरी इसलिए भी हम कह लें क्योंकि वह अस्वस्थ थे, एम्स में इलाज करते, कोई भी जदयू का नेता उनसे मिलने नहीं गया। तमाम जगह पर जो भी पार्टी का फंक्शन हुआ, उसमें भी देखिएगा कि Upendra Kushwaha नहीं नजर आए, उनका, उनकी तस्वीर भी कुछ एक जगह पर ही दिखाई पड़ी, बाकी जगह पर नहीं देख।
यहाँ तक कि कल महाराणा प्रताप की जयंती भी है, वहाँ भी आपको तस्वीर नहीं मिलेगी, सब नेता है वो नहीं है।
हाँ बिल्कुल, तो वो हम कहेंगे कि आप अपने वीडियो एडिटर से कहिए कि थोड़ा सा वो जो जेडीयू की तरफ से जो ऑफिशियल बयान आया है Upendra Kushwaha को लेकर के नीरज कुमार का, उसको भी थोड़ा सा दिखाएं कि किस तरह से।
तो वीडियो से कहना चाहेंगे जो, जो नीरज कुमार जी का जो बयान है उसे थोड़ा प्ले कर किया जाए और सुनाया जाए।
माननीय Upendra Kushwaha जी पार्टी के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष हैं। विधानसभा की सदस्यता से लेकर राज्यसभा तक का सफर और पार्टी में प्रधान महासचिव और साथ ही साथ संसदीय बोर्ड का महत्वपूर्ण दायित्व संभालते हुए पार्टी ने उनको सम्मान दिया और साथ ही साथ उन्होंने जब पार्टी में इस बार शामिल हुए तो पार्टी को नंबर एक बनाने का संकल्प लिया। तो उन पर कोई भी सवाल खड़ा करना इसलिए बेतुका है कि माननीय Upendra Kushwaha जी उस वैचारिक विचारधारा के हैं कि अगर किसी ने सम्राट अशोक को राजनीतिक रूप से भाषाई अपमानित करने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस के द्वारा हुआ तो अंगद की तरह खड़े रहे। इसलिए जो सम्राट अशोक पर वैचारिक प्रहार करेगा आरएसएस और भाजपा, उसके साथ उपेंद्र, माननीय Upendra Kushwaha जी चले जाएंगे। ये बिल्कुल बेतुका, बोगस और बेबाहियात बात है।
तो हमने दर्शकों को सुनवा दिया जो नीरज कुमार ने क्या कुछ कहा है, अब आगे आप बताइए।
तो देखिए, Upendra Kushwaha के जो की जो संभावनाएं राजनीतिक गलियारे में चल रही थी कि Upendra Kushwaha पाला बदल सकते हैं, जा सकते हैं, जो उनके संकेत मिल रहे थे 2 फरवरी के उनके कार्यक्रम को लेकर के विशेष तौर पर यह ही आशंका संभावनाएं बने थे। लेकिन आज नीरज कुमार ने स्पष्ट कर दिया और कह दिया कि वह उनके साथ पार्टी पूरी मजबूती के साथ खड़ी है। जो उनके बयान का लब्बो लवाब निकल रहा है वो हमें बता रहा हूं। उनके पार्टी को वो क्या कहा है उन्होंने, नहीं, उन्होंने तो यह भी कहा है कि Upendra Kushwaha जदयू के विधायक से लेकर के राज्यसभा सांसद तक बने और वो लंबी, उसके बाद से अभी वो पार्टी के संसदीय बोर्ड के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, तो कई महत्वपूर्ण पदों पर हैं। तो निश्चित रूप से, और Nitish कुमार के खासम खास माने जाते हैं, या हम बार बार कहते हैं। देखिए कि बीच में महागठबंधन के घटक दल आरजेडी की ओर से जिस तरह से सुधाकर सिंह ने कहा था Nitish कुमार को लेकर के, जो बिलो द बेल्ट जो टिप्पणी की थी, उसको लेकर के कितना एग्रेसिव एकमात्र कोई नेता था, वह नेता थे Upendra Kushwaha. वही बार बार कह रहे थे और उन्हीं के कहने पर हम कह लें तो उनके दबाव में ही जो है सो सुधाकर सिंह पर सो कॉज नोटिस भी जारी हुआ है। और नहीं तो उसके बाद कोई नेता बोलता कहाँ था, कुछ एक नेता बोलते थे, Upendra Kushwaha ने ही इसकी शुरुआत की थी, नंबर एक। अब देखिए, यू टर्न लेना भी जरूरी था, क्योंकि अगर यू टर्न नहीं लेते तो जदयू की ही भद पीटने वाली थी।
और Upendra Kushwaha ने आज क्या कहा, एयरपोर्ट पर जो उतरे और उसके बाद बोले कि जो भारतीय जनता पार्टी के लोग उनसे दिल्ली में एम्स में इलाज करने के लिए गए थे, फोटो उनकी लीक नहीं हुई थी, फोटो तो सार्वजनिक किया गया था। जो भाजपा के नेता मिलने गए थे प्रेम रंजन पटेल, प्रेम रंजन पटेल हम नाम बोल रहे हैं ना, उन्होंने ही वो ऑफिशियल अपने उस पर जो है सो डाला था साइट पे, तो वो मिले थे।
हाल चाल लेने।
तो यह कोई छिपने छिपाने वाली बात नहीं थी, ये तो कोई भी दुश्मन से भी लोग मिलने के लिए जाते हैं हॉस्पिटल में, तो वो तो उनके पार्टी में कभी रहे थे, साथ में थे, तो वह कोई व्यक्तिगत संबंध तो अलग होता है। Upendra Kushwaha ने कहा भी व्यक्तिगत संबंध तो सब दल अलग हो जाए हो जाए, लेकिन व्यक्तिगत संबंध तो जिससे वो आएगा ही। तो आज उन्होंने बड़ा बहुत बड़ी बात कही एयरपोर्ट पर कि हमको छोड़िए, हमारे दल में हमसे भी बड़े कई नेता हैं जो भाजपा के संबंध, संपर्क में हैं। अब देखिए नाम उन्होंने तो नहीं लिया, लेकिन उनसे बड़े कौन नेता हैं,
हाँ हाँ Nitish कुमार जी है, ललन सिंह है,
तो यह समझने वाली बात है। तो अब उनके बात को आप हल्के से नहीं ले सकते।
बिल्कुल ले सकते हैं।
जब Upendra Kushwaha ने कहा, जो जदयू संसदीय बोर्ड के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, कि हमसे बड़े भी नेता भाजपा के संपर्क में हैं, तो यह स्वाभाविक रूप से तो उसको संपर्क का मतलब देखिए, हर चीज को राजनीतिक चश्मा से देखिएगा तभी आप उसको आपको दिखाई पड़ेगा। ऐसे आप देखिएगा तो वो संपर्क का मतलब भारतीय जनता पार्टी का कोई अगर मंत्री है, कोई प्रधानमंत्री है, कोई अगर मिलता है तो उसका कोई चीफ मिनिस्टर मिलता है तो उसका दूसरा अर्थ भी नहीं लगाना चाहिए। हाँ भाई मिलेगा ही, प्रधानमंत्री है, गृह मंत्री है, तो उससे मिलेगा ही लोग कोई आदमी। अब रही बात जाने और आने पर, तो अभी ऐसा कुछ नहीं दिखाई पड़ता है कि Upendra Kushwaha कहीं जाने वाले हैं, आने वाले हैं। Upendra Kushwaha ठोंक करके जदयू में ही रहेंगे और उन्होंने स्पष्ट आज कर भी दिया।
लेकिन ठीक है, ठीक है, आप कह रहे हैं जदयू में रहेंगे, स्पष्ट कर दिया है, लेकिन मान लीजिए जदयू की तरफ से ये बयान भी आ जाता है, लेकिन कल महाराणा प्रताप जी का जयंती है, लेकिन आप देखेंगे तो संजय सिंह है जो मुख्य इनका आयोजन करता है और तमाम जगह बैनर पोस्टर सब लगा हुआ है, लेकिन आप ये बताइए जो आखिर कहाँ उनका नाम कहीं पर है? कुछ होता है ना भाई, जो जदयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष पद पर है उनका भी नाम दे, आखिर अगर दरकिनार करते चले गए तब तो वो उनको मजबूरी में कुछ स्टेप उठाना पड़ जाएगा फिर।
नहीं, वो देखिए, वो तो पार्टी का इंटरनल मामला है कि मान लीजिए वो संजय सिंह का वो अपना वो प्रोग्राम होगा या जो भी है उनका अपना प्रोग्राम है महाराणा प्रताप का, वो किसका दे रहे हैं नहीं दे रहे हैं उसको उसमें तूल देने की बात नहीं है। तूल देने की बात है कि अगर यदि पार्टी जो लाइन से अलग हट करके कोई अगर यदि बयान देता है, कोई बात होता है, तब उस पर आप तूल दे सकते हैं। तो Upendra Kushwaha ने इस तरह से पार्टी लाइन से अलग हट के कोई अभी तक बयान नहीं दिया है।
लेकिन उन्होंने इशारों इशारों में आरसीपी सिंह की तरह बहुत बात कहा कि वो चले गए।
नहीं नहीं
आपको ये, उन्होंने कहा जो पार्टी कमजोर हो गई है, उन्होंने भाई जैसे आरसीपी सिंह ने जो जो चीज़ें कह रहा था, आप अगर बढ़िया से वॉच करेंगे आरसीपी सिंह भी ये थोड़ी करते हम जा रहे हैं या ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, वो भी तो आपको आपके आपको आईना दिखा दिया था। तो Upendra Kushwaha हम ये नहीं कर सकते जो पूरी तरह से आईना दिखा दिया, उन्होंने कह दिया पार्टी कमजोर हो रही, घुमा फिरा के वो बहुत बातें कह गए हैं।
नहीं नहीं, वो देखिए, निश्चित रूप से Upendra Kushwaha कह रहे हैं पार्टी कमजोर हुई है, पार्टी को इलाज की जरूरत है, यह सब बात तो कह ही रहे हैं, वो, वो उसमें गलत का है। आप जो है सो आप देखिए कि महागठबंधन की सरकार बनने के बाद से हम एक बार बार इस बात को कहते हैं कि कुढ़नी का उपचुनाव हुआ, वो नतीजा आरजेडी की सीट थी, आरजेडी ने उसको जेडीयू को दिया, महागठबंधन का वो जो एक अपना ये होता है उसके तहत उन्होंने दिया और वो बड़ा दिल दिखाते हुए दिया, बावजूद वो सीट हार जाना जदयू को, तो कहीं ना कहीं तो वो Upendra Kushwaha कोई गलत बात तो कोई हमारी आपकी बात तो करनी नहीं, बोल रहे पार्टी कमजोर है उसको मजबूत करना है। और निश्चित रूप से जिस दिन उन्होंने पार्टी ज्वाइन किया था उस समय से ही वह कह रहे हैं कि पार्टी को हमको मजबूत करना है, पार्टी को हमको मजबूत बनाना है, कोई नई बात तो कह नहीं रहे हैं। तो यह अब ठीक है, राजीव रंजन सिंह ललन सिंह से उनका क्या है कैसे है हम नहीं जानते कि ललन सिंह ने कह दिया कि नहीं भाई जो है सो पार्टी कहाँ कमजोर हो रही है, सवाल खड़ा कर दिया वो, वो अलग मैटर है। लेकिन निश्चित रूप से वही बात आज नीरज कुमार ने भी कहा कि नहीं पार्टी अगर वो जो बात कह रहे हैं वो कहाँ गलत है, वो Nitish कुमार से मिलके बात भी करेंगे वो Upendra Kushwaha कि भाई क्या बात है, Nitish कुमार से मिलने के लिए उन्होंने आज कहा भी कि हमको किसी माध्यम की जरूरत नहीं है।
लेकिन जदयू ये गलती हमको हमको हम, आपका क्या कहना है, जो क्या जदयू अब वो गलती करने नहीं जाए, क्योंकि Upendra Kushwaha कहीं ना कहीं पार्टी में एक अपना एक वर्चस्व कहीं ना कहीं उनका है, जदयू में संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष भी हैं और पार्टी ज्वाइन करने के बाद कई जगह पर दौरा भी किया था, वो कई जगह गए भी थे, बिहार भ्रमण पूरा बिहार का दौरा किया था उन्होंने।
पूरे बिहार का दौरा किया। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसे में क्या लग रहा है जो Nitish कुमार या ललन सिंह हों या फिर जदयू के लोग क्या चाहेंगे जो Upendra Kushwaha छोड़ के जदयू चले? क्योंकि देखिए अगर ऐसा होता तुरंत में बयान नहीं आता, बयान वो भी डैमेज कंट्रोल करने वाला बयान।
देखिए अब इसको हम लोग राजनीतिक उसको देखेंगे, अगर यदि उस नज़र से देखेंगे तो ये ये कहा जाएगा नीरज नीरज कुमार के बयान के बाद कि जदयू ने यू टर्न लिया, इसको हम लोग यह भी कह सकते हैं, इस नज़र से भी देख सकते हैं। लेकिन एक बात समझना पड़ेगा हम लोगों को कि एक लव कुश कॉम्बिनेशन है, लव कुश कॉम्बिनेशन के तहत लव और कुश, ये तो लव कुश Nitish कुमार और कुशवाहा Upendra Kushwaha की जोड़ी है और निश्चित रूप से जदयू नहीं चाहेगा कि लव कुश कॉम्बिनेशन कमजोर हो, क्योंकि लव कुश कॉम्बिनेशन की जोड़ी का माने अच्छा इंपैक्ट आने वाले चुनाव में होगा, आप देखिएगा इस बात को। और 10% की आबादी है लव कुश कॉम्बिनेशन में, 10% की आबादी, 10% वोट कहीं ना कहीं मायने रखता है, 10% वोट को कोई इधर उधर नहीं कर देगा। और Upendra Kushwaha कुशवाहा समाज के बड़े नेता हैं, जो लव कुश की बात हम लोग करते हैं उस पर जो है सो वो अच्छी पकड़ उनकी है। तो ऐसे में जदयू निश्चित रूप से कोई भी रिस्क नहीं लेने जा रहा है 2024 तक। आप इस बात को समझना पड़ेगा, जदयू चाहता है कि Upendra Kushwaha मेरे साथ रहे और नीतीश कुमार, देखिए सर्वमान्य नेता तो जदयू में नीतीश कुमार नीतीश कुमार को छोड़ करके कौन वहाँ नेता है? कोई नेता नहीं है। और Upendra Kushwaha नंबर दो
ये कह सकते हैं रवि जी, जो Upendra Kushwaha के मामले पर जदयू जो है अब सजग हो गई है, जो हम ऐसा कोई चूक नहीं करेंगे कुशवाहा निकल के चले जाए।
निश्चित रूप से Upendra Kushwaha ने कहा भी आज कि हमको जो है सो किस बात का फैसला हम लेंगे, मेरे अलावा कौन इसको तय करेगा, ये बात कहा कहा ना आज उन्होंने एयरपोर्ट पर।
हम्म, बिल्कुल।
तो ठीक है, उनको क्या करना है क्या करना है, वही वही तय करेंगे, तो इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
वो कह रहे हैं अगर जदयू उनकी बातों को तवज्जो नहीं देती फिर देखा जाएगा।
हाँ नहीं नहीं, उसका तो अर्थ जो आप निकाल लीजिए।
हालांकि हालांकि तुरंत में एक्शन आ गया ना भाई, जदयू ने कहा नहीं आप, आप जो कह रहे हैं ये सही हो सकता है, आपसे बात किया जाएगा।
हाँ निश्चित निश्चित रूप से। और उन्होंने एक बात और भी बड़ा अच्छा मैंने कहा कि हम दिल्ली में भर्ती हैं और पोस्टमार्टम यहाँ पर बिहार पटना में हो रहा है, यह कौन सा ऑपरेशन है?
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म, हम्म,
तो यह भी उन्होंने सवाल खड़ा किया, वो सब पर खड़ा किया, मीडिया से लेकर के जेडीयू के माने तमाम जो उनसे दूरी बना रहे थे या उन पर कुछ नहीं मुखर होकर बोल रहे थे, इस बात पर भी उन्होंने सवाल खड़ा किया है।
तो चलिए, हमारे साथ रवि उपाध्याय जी थे जिनसे हम चर्चा कर रहे थे लगातार बिहार की राजनीति में जो चीज़ें हो रही है उसको लेकर के हम चर्चा कर रहे थे। बहरहाल ऐसे में Upendra Kushwaha जब पटना पहुंचे तो पटना पहुंचने के बाद क्या कुछ कहा वो भी हमने आपको बताया। तो ऐसे में अब ये देखने वाली बातें होंगी कि क्या बिहार में अब जो है महागठबंधन की सरकार जिस प्रकार से बिहार में है और विपक्ष की भूमिका में बीजेपी पूरी तरह से है, तो क्या कुछ हो सकता है Upendra Kushwaha के बारे में जो कयास लगाया जा रहा है, तो Upendra Kushwaha लगातार बीजेपी के संपर्क में है और साथ ही आज इस प्रकार से पटना एयरपोर्ट वो उतरते हैं, उसके बाद जदयू के जो सबसे मुख्य प्रवक्ता में से एक नीरज कुमार जी हैं, उन्होंने जो बखूबी अपनी बातों को रखी Upendra Kushwaha को लेकर के, तो ऐसे में अब क्या कुछ होता है ये तो आने वाले समय ही बताएगा, वक्त ही बताएगा। बहरहाल अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो आप लाइक करिए, शेयर करिए, अपना कमेंट में अपना राय जरूर रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
Tufcon XT600 HCR TMT Rebar। अब इंडिया बनेगा एक्स्ट्रा टफ। घर को बनाना है एक्स्ट्रा टफ।
टफकॉन XT के साथ।